सब्सक्राइब किजिए टेक्निकल स्वामिस चैनल को और प्रेस किजिए बेल आइकन पर लिटेश्ट टेक्नलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फैंज तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप हेड़फॉन की पिन और चार्जर की पिन को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं वो भी बिना इस्प्रिंग के तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों आपने देखा होगा बहुत से जो आपके चार्जर सोते हैं तो उनकी पिन या हेड़फॉन की जो पिन होती है उसमें इस्प्रिंग लगी होई होती है तो जो कुछ पिन सोती है वो इस्प्रिंग से हलकी सी कट जाती है जिससे आपकी जो केबल सोती है जल्ली खरा हो जाती हैं तो मैं आपको बहुत ही नया तरीक है इसको जूड़ने का बताता हूं तो आप अपने headphone और charging cable को protect simple एक hard paper से कर सकते हैं आप यकीन नहीं मानेंगे कि इस technique को मैं बहुत तो लंबे समय से यूज कर रहा हूं तो मेरी केवल्स होती हैं वो खराब होने से बच जाती है तो simple आपको क्या करना है कि इसको हलका सा काल डेना है hard paper को आपको थोड़ा hard paper का use करना ही इसमें पढ़ेगा तो आपको यह जो hard paper होता है इसको आपको इसमें roll करना है तो यह आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें अच्छी तरह से इसको roll कर दिया है तो यह मेरे पास cello tape है black color वाला या आप electric tape का भी उसको लगाने में कर सकते हैं यदि आपके पास white color का paper tape है तो आप उसको भी लगा सकते हैं यदि आप बाइद कलिकड़ टेप लगाए तो आपका जो हेड़न केवल है वह बहुत ही सांधार दिखेगा कज इस तरह से अमने कर दिया है तो दोस्तौ आप देख सकते हैं कि मैंने इसको किस तरह से कवर कर दिया है तो यह दिए आप यह तरीक अपनाते हैं तो आपका जो आपकी जो केविल होती है जो उसकी लाइफ है वो थोड़ी उससे बहुती जादा हो जाएगी तो आपको इसी तरह से आपकी charging cable भी charging cable की उपर भी इस paper को आपको चड़ा देना है तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने इसको इस तरह से इस में ये paper को लपेट दिया अच्छी तरह से और इसकी उपर मैंने sellotape की coating कर दी है तो इस तरह से आप अपनी headphone cable और charging cable को protect कर सकते हैं तो दोस्तों आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको अपने fan के साथ share करिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो like जरूर करिए यदि आप मेरे channel में नए हैं तो subscribe किये बिना मत जाएए तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहन बंदे मौतरम